डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम चौदह के पाठ में जंतुओं के आर्थिक महत्व वाले पॉइंट में प्रवाल एवं प्रवाल भित्तियों के बारे में समझेंगे, जो कि काफी छोटा पॉइंट है और इसमें छोटे क्वेश्चन बन सकते हैं कि प्रवाल क्या है और प्रवाल भित्तियां क्या है। ठीक है, देखिए प्रवाल को अंग्रेजी में अपन कहते हैं कोरल, ठीक है, और प्रवाल भित्तियों कहते हैं कोरल रीफ्स। रीफ्स माने होती है भित्तियां, ठीक है, यानी भित्तियां मतलब यहाँ दीवार से है, एक प्रकार से दीवार। अब देखिए ये होता क्या है कि एकल या निवही, देखो एकल का मतलब ऐसे जीव जो अकेले रहते हैं वो तो एकल कहलाएंगे, और ऐसे जीव जो निवही का मतलब जो ग्रुप में रहते हैं, यानी कि समूह में रहते हैं, एक साथ मिलकर रहते हैं बहुत सारे, जैसे मधुमक्खियां ग्रुप में रहती हैं तो वो निवह में रहती हैं, ठीक है। तो जो प्रवाल निर्माण करने वाले, प्रवाल भित्ति बनाने वाले जो जीव हैं, समुद्री जलीय जीव हैं, समुद्र में पाए जाते हैं, तो ये एकल भी हो सकते हैं या फिर समूह में या ग्रुप में भी हो सकते हैं, जिसे अपन निवही कहते हैं। पॉलिप जंतु, पॉलिप का होता है जो तैरने वाले जंतु हैं समुद्र के अंदर, जल में तैरने वाले जंतु, ठीक। जंतु जो सिलेंट्रेटा संघ के हैं, ये सिलेंट्रेटा है, टैग नीचे रहा आएगा यहाँ पर, सिलेंट्रेटा संघ, ठीक है। जंतुओं का जो वर्गीकरण किया गया है उसमें एक संघ है वो सिलेंट्रेटा है। तो यही क्वेश्चन बन जाता है एक तो कि प्रवाल भित्तियां जो है कौन से संघ के प्राणियों के द्वारा बनती हैं, तो सिलेंट्रेटा संघ के प्राणियों से प्रवाल भित्तियों का निर्माण होता है, ठीक। और होता क्या है, ये छोटे छोटे जीव होते हैं और इनके इनके अंदर जो कंकाल बनता है वो बाह्य कंकाल होता है। जैसे अपने शरीर के अंदर कंकाल कौन सा है, अंतः कंकाल, अपने हड्डियां जो है वो कंकाल कहलाती हैं। और मुख्य रूप से कंकाल के अंदर हमारे बाल भी शामिल होते हैं, हमारे नाखून भी शामिल होते हैं, दांत भी शामिल हैं, परंतु मुख्यतः जो हमारी अस्थियां हैं यानी कि हड्डियां हैं वो ही कंकाल बनाती हैं। और शरीर के अंदर है कंकाल हमारे, इसलिए हमारा जो कंकाल है वो अंतः कंकाल है। लेकिन कुछ जंतु ऐसे हैं जिनके कंकाल बाहर होता है, जैसा कि आपने शंख को देखा होगा, शंख जो कि हिंदू धर्म में मंदिर वगैरह में बजाने में उसको काम में लिया जाता है। तो वो जो शंख होता है वो एक जीव है, जंतु है, और उसका बाह्य कंकाल है वो कवच है सफेद रंग का, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, सी ए सी ओ थ्री का बना होता है। तो सिलेंट्रेटा जो संघ के प्राणी है उनके अंदर बाह्य, मुख्य रूप से बाह्य कंकाल होता है, और ये जो प्रवाल भित्ति का निर्माण करने वाले जंतु हैं उनके बाहर ये कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ बाह्य कंकाल, ये बाह्य है, बाह्य मतलब बाहर, शरीर के बाहर कंकाल स्रावित करते हैं, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट का कवच इनके चारों तरफ होता है, जिसे कोरल या प्रवाल कहते हैं। इसे ही अपन क्या कहते हैं, ये जो इनका कंकाल है कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ सी ए सी ओ थ्री का कंकाल, बाह्य कंकाल, यही क्या कहलाता है, कोरल या हिंदी में इसको प्रवाल कहते हैं, अंग्रेज़ी में कोरल कहते हैं। ये तो बात हुई कोरल की, ठीक। आगे लिखा है देखो इसमें अधिकांश अधिकांश कोरल, <clears throat> ये जो जीव होते हैं कोरल जीव, समुद्री जीव, ये एंथोजोआ वर्ग के जीवों के द्वारा स्रावित किए जाते हैं। देखो वर्ग का नाम है एंथोजोआ, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। संघ तो कौन सा था? सिलेंट्रेटा, ठीक है, और वर्ग कौन सा है? एंथोजोआ। तो दोनों क्वेश्चन बनते हैं, एक तो यहाँ इसका संघ का बन जाता है सिलेंट्रेटा संघ, और इसका वर्ग कौन सा है? वर्ग जो है वो है एंथोजोआ वर्ग, ठीक। अब देखिए यहाँ पर बात करते हैं, आपको यहाँ चित्र में दिखाई दे रहा है ये ये इस प्रकार से ये कोरल ये कोरल बन गई है, ठीक है। ये एक कोरल है, दूसरी कोरल, ये बहुत सारी ये कोरल इनके चारों तरफ ये, अब ये बहुत सारी कोरल एक दूसरे के ऊपर इस प्रकार से इकट्ठी हो जाती हैं, एकत्रित हो जाती हैं कि बहुत बड़ी एक दीवार बन जाती है, ठीक है। चूने की एक दीवार बन जाती है, क्योंकि चूना जो पत्थर है उसका सूत्र भी कैल्शियम कार्बोनेट COC3 होता है। तो एक प्रकार से जिस प्रकार से चूने की दीवार होती है वैसे समुद्र के अंदर नीचे दीवार बन जाती है, वो कोरल भित्ति कहलाती है, प्रवाल भित्ति कहलाती है, ठीक। आगे देखो क्या लिखा है, प्रवाल नींव है, नींव है मतलब समुद्र में जो ग्रुप में रहते हैं, ठीक है ना, के पालिपों के लगातार, पॉलिप यानी कि ये जो पोलिप अवस्था है एक प्रकार की इनकी ये तैरने वाली अवस्था है समुद्र में, लगातार मुकुलन से, मुकुलन का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये कोई जीव है, ठीक है, और इसके छोटा सा कोई एक उभार बनेगा, ठीक, और ये उभार बड़ा होता होता और इससे अलग हो जाएगा और एक नया जीव बन जाएगा, ठीक है, तो ये मुकुलन कहलाता है, क्या कहते हैं इसको? मुकुलन कहते हैं इस अवस्था को। तो ये जो एक कोरल जो जीव है उससे, उसके मुकुलन से उसके ऊपर दूसरा कोरल बन जाएगा, फिर तीसरा कोरल, इस प्रकार से जैसे एक जीव था इसके मुकुलन से बड़ा ये और बन गया, ये बड़ा हो जाएगा, उसके ऊपर और कोरल बन जाएगा। तो इस प्रकार से मुकुलन के द्वारा एक के ऊपर बहुत सारे कोरल बनते जाते हैं। और समुद्र में चूनेदार चट्टानों यानी कि बड़ी बड़ी चट्टान बन जाती है, मजबूत चट्टानें बन जाती हैं, या कवच के बने टीलों के समान, क्योंकि जो कवच है इसका ये देख रहे हैं चित्र में आप, इसके टीले बन जाते हैं एक प्रकार से, जैसे मिट्टी के टीले होते हैं ना वैसे ही टीले बन जाते हैं, के समान रचनाएँ बन जाती है, जिसे प्रवाल भित्तियाँ कहते हैं, और इन्हें क्या कहते हैं, प्रवाल भित्ति कहा जाता है, ठीक है। और ये प्रवाल भित्तियाँ जो है समुद्री जीव जंतुओं के लिए, जैसे कोई मछलियाँ हैं, अन्य जीव जंतु हैं, उनके फिर ये, क्योंकि ये जो प्रवाल के अंदर जो जीव है वो तो नष्ट हो जाएगा, वो तो मर जाएगा, लेकिन इसका जो आवरण है वो कवच है, जैसे सीपी है, शंख है, उनका कवच तो कठोर होता है, मजबूत होता है, उनके अंदर का जीव तो मर जाता है। परंतु ये जो प्रवाल बनी है ये इस प्रकार से बहुत सारी एक के ऊपर एक बन करके एक भित्ति बना लेती हैं, एक दीवार बना लेती हैं, चट्टान टीले की तरह बन जाती हैं। और इनके अंदर बहुत सारे छोटे छोटी मछलियाँ हैं, छोटे जीव जंतु हैं समुद्री या शैवाल वगैरह है, ठीक है, वो इनके अंदर उनके आवास के काम आता है, उनके रहने के काम आता है, एक प्रकार से उनके लिए ये सुरक्षित स्थान बन जाता है छोटी मछलियों के लिए। तो इस प्रकार से हमने आज के इस वीडियो में जो प्रवाल और प्रवाल भित्ति वाला जो पॉइंट है इसके बारे में जानकारी प्राप्त की। काफी छोटा पॉइंट है और समझने के लिए आपका नया पॉइंट है, पहली बार आपने दसवीं क्लास में इसको पढ़ा है, ठीक, उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। धन्यवाद।